नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 17 अक्टूबर 2019 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी दैनिक राशिफल लेकर। वार के स्वामी देवगुरु बृहस्पति को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज गुरुवार है, कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की आज तृतीया तिथि है जो प्रातःकाल छह बजकर के अड़तालीस मिनट तक है और इसके पश्चात चतुर्थी तिथि है। कृत्तिका नक्षत्र है जो दिन में तीन बजकर के तिरपन मिनट तक है और इसके पश्चात रोहिणी नक्षत्र है। व्यतिपात योग एवं विष्टिकरण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज वृषभ राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय ग्यारह बजकर के बीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के छह मिनट तक का होगा, तो वहीं राहुकाल का समय दोपहर एक बजे से दोपहर दो बजकर के तीस मिनट तक का है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य, जिस कार्य से आपको चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज संकष्टी श्री गणेश करक चतुर्थी व्रत है, जिसे करवा चौथ भी कहा जाता है। देश में प्रायः महिलाएं इस व्रत को करती हैं अपने सौभाग्य की प्राप्ति हेतु। जो लोग करक चतुर्थी व्रत कर रहे हैं, करवा चौथ, तो उनके लिए वो चंद्रमा को जो अर्घ देते हैं, तो चंद्रोदय का जो समय है वो रात्रि में सात बजकर के उनसठ मिनट पर है। सूर्य, इनके बारे में आप सभी जानते हैं, सर्वाधिक नैसर्गिक बलि ग्रह हैं। कुंडली में अगर ये बलि हो जाएं तो कहना ही नहीं, जातक को सब कुछ प्रदान कर देते हैं। विशेषकर अगर पुरुष की कुंडली हो और सूर्य बलि हो तो वो जातक को सब कुछ प्रदान कर देंगे। कुंडली का एक ऐसा भाव जहां पर सूर्य हो तो एक नहीं वरन बहुत सारी चीजें, इतनी कि कह नहीं सकते, वो जातक को प्रदान कर देते हैं। यहां बैठे सूर्य जातक को हर प्रकार की चीजें प्रदान करते हैं। वो क्या-क्या है और किस भाव की मैं चर्चा करने वाला हूं, आज ये दिव्य महाप्रयोग में बताऊंगा। ये ज्योतिष से संबंधित एक छोटी सी जानकारी है, एक सूत्र है जो आपके काम भी आएगा और आपको आनंद भी प्रदान करेगा। दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की।
चंद्रमा वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं और राहु मिथुन राशि में। मंगल और सूर्य कन्या राशि में युति बनाकर संचरण कर रहे हैं, तो वहीं शुक्र और बुध युति बनाकर तुला राशि में संचरण कर रहे हैं। देवगुरु वृश्चिक राशि में हैं, तो वहीं शनिदेव केतु के साथ युति बनाकर धनु राशि में संचरण कर रहे हैं। गुरु और चंद्रमा इस समय गोचर में आमने सामने हैं। ये गज केसरी योग है जिसका लाभ सभी राशि के जातकों को मिलेगा। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, नहीं आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में है वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर, जिस नाम से आप समाज में जाने जाते हैं, उस प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। चलते हैं उस सूत्र की ओर। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली के ग्यारहवें भाव में सूर्य का होना, इस सूर्य की जितनी भी व्याख्या की जाए, जितनी भी प्रशंसा की जाए, कम है। सबसे पहले तो सूर्य कुंडली के अगर लाभ भाव में बैठे हो, कोई भी लग्न हो, मैं किसी लग्न विशेष की बात नहीं कर रहा, लग्न कोई भी हो, सूर्य कुंडली के लाभ भाव में हो तो जातक के जीवन काल में जातक का कोई भी कार्य धन के कारण कभी नहीं रुक सकता। यानी आपके पास, आपके जेब में पैसे ना भी हों, परंतु आवश्यकता पड़ने पर धन कहां से चला आए, कहीं से चला आए, आएगा। छठवें से छठवा कुंडली का जो षष्ठम स्थान होता है वो रोग, रिपु और ऋण का होता है, और उससे छह घर आगे बढ़ने पर लाभ भाव आ जाता है। सूर्य के एकादश भाव में होने से जातक के शत्रु खूब होते हैं। यदि आपकी जन्म कुंडली में सूर्य लाभ भाव में है तो आपने महसूस किया होगा कि आपके शत्रु बहुतायत हैं, लेकिन कभी भी आपका शत्रु आपका बाल भी बांका नहीं कर सकेगा, आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेगा। हाँ, शत्रु होते खूब हैं। सूर्य कुंडली के लाभ भाव में यहां पर अति विशिष्ट कारक हो जाते हैं, और यहां पर अगर वो बैठ जाएं तो जातक को जहां बुद्धिमान, ज्ञानवान और धनवान बनाते हैं, वहीं समाज में पूज्य बना देते हैं। जातक की वाणी को अद्भुत बना देते हैं। जातक उच्च कोटि का वक्ता होता है, वाचाल होता है। मिला जुला करके मैं कह सकता हूं बहुत कुछ देते हैं। हालांकि ग्रहों का अपना स्वभाव है, कुछ कमियां भी देते हैं। यहां बैठे सूर्य जातक की संतति विलंबित कर देते हैं, विलंब से संतान उत्पन्न होने देते हैं, पर फिर भी जीवन काल में धन की अगर बात मैं करूं तो धन का अभाव कभी नहीं होने देते। शत्रुओं पर जातक सदैव भारी रहता है। ऐसे जातकों के शत्रु कुछ भी नहीं कर सकते, बाल बाग हमेशा जातक के सम्मुख आकर अपने आप को बौना महसूस करेंगे, सामने आने के बाद वो कुछ भी नहीं कर सकेंगे। अगर आपकी कुंडली में है तो आपने इस सूत्र को अवश्य ही अपने ऊपर महसूस किया होगा। अब चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से धन भाव में संचरण कर रहे हैं और वो भी गज केसरी योग के साथ। महत्वपूर्ण बदलाव होने जा रहा है जीवन में। आज हो सकता है कोई ऐसी चीज आप खरीदेंगे जो महंगी हो और वर्तमान में उसकी कोई उपयोगिता तो ना हो, परंतु फिर भी आप खरीदेंगे अवश्य। अब वो क्या है ये तो आप जाने, आपके परिस्थितियों के ऊपर निर्भर करता है। लेकिन हां, आज कोई महंगी वस्तु की खरीदारी आप करने वाले हैं। आज कहीं की यात्रा भी आपको करनी पड़ सकती है और कार्यस्थल पर ऑफिस में देखा जाए तो आज सब कुछ आपके लिए बढ़िया रहेगा। दिन बहुत बढ़िया है, कोई अच्छी खबर भी आपको मिल सकती है। अपनी वाणी से, चूंकि गुरु की दृष्टि चंद्रमा पर है, सभी का मन आप मोहित कर लेंगे। अपनी वाणी से अपने प्रत्येक कार्य आप बनवा लेंगे। और व्यापारी वर्ग की बात करूं, दिन सामान्य है, परंतु अपने प्रतिद्वंदियों से आज अपने आप को आप मजबूत पाएंगे। यानी बहुत अच्छी स्थिति तो नहीं है, व्यापार बहुत श्रेष्ठ नहीं चलेगा, लेकिन बाकियों की अपेक्षा आपका व्यापार कमजोर नहीं होने वाला है। आज आपको झूठ नहीं बोलना चाहिए। प्रेमी से अगर मन की बात कहने के लिए परेशान है, कई दिनों से सोच रहे हैं, तो चंद्रमा पर गुरु की दृष्टि का होना आज आपकी बात का बड़ा ही जबरदस्त प्रभाव प्रेमी के ऊपर होगा। सो अपने प्रेम का इजहार करिए। पार्टनर आपकी पहल का ही तो इंतजार कर रहा है, अभी वो पार्टनर नहीं है, पार्टनर हो जाएगा। दाम्पत्य जीवन में स्थिति आज थोड़ी परेशानी भरी रहेगी, थोड़ी तू तू मैं मैं होने वाली है। लेकिन मैं एक बात बता दूं, आज वाणी बड़ा प्रभावी है। इस प्रभावी वाणी का इस्तेमाल दाम्पत्य को सुखद बनाने में करिए, खराब करने में नहीं। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो जो मेहनत आपने की थी आज उसका नतीजा आपको देखने को मिल जाएगा। शिक्षक भी आज आपसे खुश रहने वाले हैं। दिन मिला जुला करके विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया है, परंतु चोट चपेट की घटना हो सकती है, सावधान रहिएगा। किसी से अभद्र भाषा का प्रयोग मत करिएगा, कड़वी वाणी आज मत बोलिएगा। इन सब चीजों का आपको ख्याल रखना है। भुवन भास्कर को आज अर्घ्य प्रदान करिएगा, आपके लिए बेहद लाभदायी सिद्ध होगा। और शेयर मार्केट में आज निवेश अगर करना चाहते हैं तो निवेश आपको एक बजे से एक बज करके बारह मिनट के बीच कर लेना चाहिए। लकी अंक आपके लिए पांच और लकी कलर आपके लिए आज हरा है। बात अगर वृषभ की करें तो आज आपके दिमाग में कोई ना कोई प्लानिंग, क्योंकि आपकी राशि पर ही चंद्रमा संचरण कर रहे हैं उच्च राशि में और देवगुरु से दृष्ट होकर के पूरे दिन कोई ना कोई प्लानिंग चलती ही रहेगी। जो भी फैसला लेंगे वो आपके लिए अच्छा ही होने वाला है। सो आप अपना बस काम करते चले जाइए। सफल और असफल इसकी चर्चा अभी नहीं करनी या इसका आकलन अभी नहीं करना, बस काम कीजिए। पैसों के मामले में भी देखा जाए तो आज का दिन बहुत बढ़िया है, यात्रा की भी संभावना है। और कार्यक्षेत्र की अगर बात करूं तो कार्यस्थल पर उच्चाधिकारियों से भरपूर सहयोग आपको मिलेगा। शेयर मार्केट से भी आपको लाभ मिलेगा, परंतु जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं करेंगे तो बड़ा लाभ मिलेगा। व्यापार में कुछ नया काम करने का मन आज आप बनाएंगे, कोई नया विचार आपके मन में आएगा। आज किसी भी प्रकार के बहसबाजी में फंसना आपके लिए उचित नहीं है। सोच समझ करके बोलिए और जहां बहसबाजी हो रही हो वहां से दूर हो जाइए, वहां से हट जाइए। प्रेम संबंधों की बात करी जाए तो आज आपका पार्टनर आपकी भावनाओं की अनदेखी कर सकता है, तो आपको उद्विग्न नहीं होना चाहिए, क्रोध में नहीं पड़ना चाहिए, शांत रहना चाहिए। जीवन साथी से सामंजस्य बना रहेगा। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो एक्स्ट्रा मेहनत आज आपको करनी पड़ेगी। पढ़ाई के लिए दिन बहुत बढ़िया है और सेहत को लेकर के जरा सावधान रहिए। दंत रोग की शिकायत आज आपको हो सकती है, सो अपनी सेहत का ख्याल रखिए और गणेश जी को दूर्वा अर्पित करिए, लाभ मिलेगा। शेयर मार्केट में अगर आप निवेश करते हैं तो जल्दबाजी मत करिएगा। निवेश के लिए नौ बजकर के तिरपन मिनट से नौ, नौ बजकर के तिरपन मिनट से दस बजकर के बाईस मिनट के बीच आप निवेश करिए। लकी अंक आपके लिए आज चार और लकी कलर आपके लिए आज पिंक होगा। बात मिथुन राशि की कर लेते हैं। मानसिक ऊर्जा से आज भरपूर रहने वाले हैं। महत्वपूर्ण जितने भी कार्य थे जो अधूरे पड़े थे उन्हें पूरा करने की कोशिश आज करिए। परिवार का साथ दीजिए, परिवार के साथ रहिए, परिवार के साथ खरीदारी करने जाइए। परिवार का माहौल इससे अच्छा होगा और कार्यस्थल पर आज का दिन थोड़ा बोझिल भरा रहेगा, कार्य अधिक होंगे। लेकिन एक बात आपको बता दूं, उच्चाधिकारियों से किसी भी प्रकार का बहस आज आपको नहीं करना है, नहीं तो बाद में पछताना पड़ेगा। और साथ ही साथ किसी भी ऊपर के अधिकारियों के लिए कुछ भी अभद्र भाषा का प्रयोग मत करिएगा। किसी और से भी आप उच्चाधिकारियों के लिए कुछ बुरा मत कहिएगा, नहीं तो आपकी कही वो बात भले ही आपका विश्वस्त, विश्वस्त मित्र क्यों न हो, अधिकारी के कान में पहुंच जाएगी। कहीं की यात्रा अगर करनी पड़ती है तो अवश्य कीजिए, लाभदायी यात्रा रहने वाली है। परंतु व्यापार में आज जोखिम भरा निर्णय बिल्कुल नहीं लेना है, सावधान रहना है। सावधान रहेंगे तो कोई समस्या नहीं होगी, हर समस्या खत्म हो जाएगी और हर समस्या से आप पार पा जाएंगे। किसी भी मामले में आज आपको जबरदस्ती करना नहीं चाहिए, जबरदस्ती करने से बचना चाहिए। प्रेम संबंधों की शुरुआत होने वाली है और विवाह का प्रस्ताव भी आपको मिलने वाला है। हालांकि दाम्पत्य जीवन में दिन आज का बड़ा सुखद दिखाई नहीं पड़ता। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं, दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। कम मेहनत में ही अच्छा परिणाम आपको मिल जाएगा। स्वास्थ्य आज आपका बहुत बढ़िया है, परंतु नींद की समस्या हो सकती है।
आज आपको एक चुटकी सिंदूर हनुमान जी के चरणों में जाकर के अर्पित कर देना चाहिए, लाभ मिलेगा। शेयर मार्केट में आज निवेश मत करिएगा। लकी अंक दो है और लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। बात अगर कर्क राशि की करें तो कार्यक्षेत्र और निजी जीवन दोनों में ही आज आप सफल होंगे। जहां धन लाभ के संयोग बन रहे हैं, वहीं आपके जितने भी उलझे हुए मामले हैं वो सुलझ जाएंगे अगर आप एकांत में बैठ करके एकाग्र होकर के विचार करें, आपको समाधान अवश्य मिल जाएगा। आज आप किसी भी काम के लिए संकोच मत करिए, जो सोच रहे हैं वो कर दीजिए। कार्यस्थल पर ऑफिस में आज काम ज्यादा रहेगा, परंतु जो भी आपके अधीनस्थ लोग हैं, साथ के लोग हैं, उनका भरपूर सहयोग मिलेगा। व्यापारी वर्ग के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। आज आप व्यापार में जितना ऊंचा उठ सकें उसके लिए आपको एक बार बैठ करके योजना तैयार कर लेनी चाहिए, रोड मैप तैयार कर लेना चाहिए, क्योंकि आने वाले दिनों में इसी पर चलकर आप सफलता हासिल करेंगे। भावनाओं को दबाकर जो इच्छा हो वो करिए, भावनाओं को दबाकर कुछ नहीं मिलने वाला। सो अपने मन की जो इच्छा है उसे पूरा करिए। दिन इसके लिए बहुत बढ़िया है। प्रेम संबंध मधुर बनाने की कोशिश आज आपको करनी होगी। जिससे आप प्रेम करते हैं उनसे संबंध आज आपका मजबूत होगा। दाम्पत्य जीवन आज शक के दायरे में है, यानी दाम्पत्य जीवन में मतभेद की स्थिति है, किसी तीसरे की वजह से हो सकता है मतभेद हो। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो अपना स्वभाव थोड़ा बदलना होगा, आपको पढ़ाई में मन लगाना होगा और अगर इंटरव्यू या परीक्षा कहीं देने जा रहे हैं तो अवश्य सफल होंगे। चोट लगने का योग है और जो लोग माइग्रेन के रोगी हैं वो आज परेशान रहेंगे, सावधान रहिए, दर्द बढ़ सकता है। मां भगवती तुलसी की जड़ में घी का दिया जलाइए प्रातःकाल। और शेयर मार्केट में निवेश अगर आप करते हैं तो निवेश नौ बजकर के तीस मिनट से दस बजे के बीच निवेश करिए। लकी अंक आपके लिए आठ है और लकी कलर आपके लिए आज काला है। बात अगर सिंह राशि की करें तो आज का दिन आपके लिए अच्छा है। पूरे दिन आप उत्साहित रहेंगे, आपके काम करने की क्षमता में भी बढ़ोतरी होगी। परिवार का सहयोग आज आपको प्राप्त होगा। खास जो भी काम आप कर रहे हैं उसमें आपको सफलता मिल जाएगी। पारिवारिक मामलों पर स्थायी फैसला लेने का दिन है, स्थायी फैसला लीजिए। आज पुराने दोस्तों से आपकी मुलाकात होगी। जो भी बड़ा प्लान है, बड़ी योजना है, उस पर आज ही आपको कार्य करना होगा, आज ही उसे पूरा कर लेना होगा। कार्यस्थल पर बड़ी जिम्मेवारी आज आपको मिल सकती है। और बात अगर व्यापारी वर्ग की करूं तो आज का दिन आपके लिए बेहद खास और श्रेष्ठ है।
किसी भी तरह के निवेश के लिए यह समय बहुत अच्छा रहने वाला है। कोई बड़ा वादा बिना सोचे विचारे आज मत करिएगा। जीवन साथी के साथ संबंध मधुर रहने वाला है। प्रेम संबंधों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। और दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो दाम्पत्य जीवन में आज थोड़ी उतार चढ़ाव की स्थिति रहेगी। कलह का वातावरण हो सकता है, आपको संभालना होगा। विद्यार्थी वर्ग के लिए आज का दिन सफलता देने वाला है। मन पढ़ाई में लगेगा, मेहनत होगी और उसका फायदा आपको मिलेगा। आज आपकी सेहत बिल्कुल ठीक रहेगी। परिवार के किसी सदस्य की सेहत के कारण हो सकता है आपको चिंतित होना पड़े, परेशान होना पड़े। कुत्ते को रोटी देना आपके लिए लाभदायी सिद्ध होगा। और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो निवेश 12 बजे से 12:30 बजे के बीच करिए। लकी अंक आपके लिए 6 और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। बात कन्या राशि की करें तो उत्साह, उम्मीद और आत्मविश्वास, ईमानदारी, इन सब के दम पर आज हर तरह के जोखिम आप उठा सकते हैं। उठाइए। जोखिम उठाने के लिए आज से बढ़िया दिन नहीं मिलेगा। भाग्य का साथ आपको मिलने वाला है, सफलता आपको मिलेगी। अपने बारे में जितने भी महत्वपूर्ण निर्णय आप लेना चाहते हैं आज लीजिए और स्वयं लीजिए। कार्यस्थल पर आज आपको भरपूर महत्व मिलने वाला है। धन लाभ के योग बन रहे हैं। सोचे हुए काम आज ही शुरू कर देने चाहिए। और व्यापारी वर्ग की बात करूं तो व्यापार में नए प्रस्ताव मिलने वाले हैं। बड़ा निवेश करने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। दूसरों के भरोसे आज आपको नहीं रहना चाहिए। जो करना है खुद करिए। दाम्पत्य जीवन में जितनी भी परेशानियां हैं, गलतफहमियां हैं, जीवन साथी से मिलकर के उसे सुलझा लीजिए, सुलझ जाएगा। प्रेम प्रस्ताव अगर रखना चाहते हैं, किसी से प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो आज बात करिए। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं, सफलता मिलने वाली है, मेहनत के नतीजे आपके सामने आएंगे। आज आपकी सेहत बहुत अच्छी रहने वाली है। बस बाहर का भोजन मत करिएगा, बाहर का भोजन आज नहीं करना चाहिए। और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो जबरदस्त लाभ होगा। 9:33 से 10 बजे के बीच कभी भी निवेश कर लीजिए। लकी अंक आपके लिए 1 और लकी कलर स्काई ब्लू है। घर के करीब किसी मंदिर में आज जाकर के घी के दिए जलाइए। जब उत्सव का माहौल हो, खुशी का माहौल हो तो घी के दिए जलाने चाहिए। तुला राशि, जितने भी पूर्व के आपके अधूरे काम हैं आज आपको बस उन्हें ही पूरा करना है। कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना है। मेहनत आज आपको ज्यादा करनी पड़ेगी, परंतु उसका परिणाम भी मिलेगा। श्रेष्ठ परिणाम आने वाले दिनों में मिलेगा। यात्रा के योग बन रहे हैं। आज आप अपनी जिम्मेवारियों को निभाने में पूरी तरह सफल होंगे। बस धैर्य बनाकर कार्य करिए। कार्यस्थल पर आपके काम के ऊपर उंगली उठाई जा सकती है, पर फिर भी आपको धैर्य रखना होगा और किसी भी प्रकार के बहस में नहीं पड़ना है। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो व्यापार में लाभ मिलेगा। काम पूरा होने का योग बन रहा है। आज कोई बड़ा फैसला आपको नहीं करना चाहिए। प्रेम संबंधों के लिए दिन बढ़िया है।
प्रेमी से सरप्राइज मिल सकता है और दाम्पत्य जीवन में आज थोड़ी परेशानी होगी। जीवन साथी की कोई बात आपको बुरी लग सकती है। विद्यार्थी वर्ग के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। मौसमी बीमारियों के योग बन रहे हैं, सो सेहत का ख्याल रखिए और आज अपने इष्ट देवता की आराधना करिए। शेयर मार्केट में निवेश आज आप मत करिए। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। बात वृश्चिक राशि की करें तो आज आप अपने काम से सबको चकित कर देंगे। कार्यक्षेत्र में उन्नति के अवसर हैं। कोई बड़ा काम आपको आज मिलने वाला है जिसमें आपको फायदा भी जबरदस्त होगा। करियर में कुछ बड़े फैसले आपको लेने पड़ेंगे, लेकिन ये आपके हित में होने वाला है। हो सकता है यह फैसला नई नौकरी से संबंधित हो। आज किसी सामाजिक कार्यक्रम में भी आपको शामिल होना पड़ सकता है। अगर बात व्यापारी वर्ग की करूं तो व्यापार में, कार्यक्षेत्र में नए कार्यों की शुरुआत होने वाली है। पुरानी समस्याएं खत्म हो जाएंगी और आज कोई बड़ी खरीदारी आपको नहीं करनी चाहिए। प्रेम संबंधों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। प्रेमी से प्रेम और सहयोग दोनों प्राप्त होगा और जीवन साथी से आज खूब सहयोग मिलने वाला है। कोई भी कार्य करने से पहले जीवन साथी से परामर्श अवश्य लीजिए। परामर्श नहीं लेना चाहते तो कम से कम बातचीत कीजिए। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मेहनत थोड़ी अधिक करनी होगी। मेहनत अधिक करने की आवश्यकता है, सफलता अवश्य मिलेगी। आज आपकी सेहत बहुत अच्छी रहने वाली है। स्नान के पश्चात राम रक्षा स्तोत्र का पाठ आपके लिए लाभदायी सिद्ध होगा। लकी अंक आपके लिए आज तीन, लकी कलर आपके लिए ग्रे और शेयर मार्केट में निवेश करना चाहते हैं तो निवेश एक बज करके तीस मिनट से दो बजे के बीच करिए। धनुराशि, आज आपकी एकाग्रता ही आपका सबसे बड़ा हथियार है। जो भी बोलिए तोल कर बोलिए, सोच समझकर बोलिए, नहीं तो बड़े किसी उलझन में फंस जाएंगे। बचना चाहते हैं किसी उलझन से, सोच समझ करके बोलिए। भविष्य के लिए योजना तैयार करिए, आज के लिए नहीं भविष्य के लिए। नौकरी पेशा है तो अधिकारियों से परेशान होंगे, व्यापारी हैं तो कार्यस्थल पर अपने कर्मचारियों से परेशान होंगे। आज आपको ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिलना चाहिए, लोगों की बात सुननी चाहिए, अपनी राय नहीं थोपनी है किसी के ऊपर, इसी से आपको फायदा मिलेगा। परेशानी हो-, होने वाली है व्यापारी वर्ग को भी, सो आज किसी को पैसा उधार मत दीजिए, किसी भी तरह की उधारी आपके लिए अच्छी नहीं है। खर्च भी आज आपका बढ़ा चढ़ा रहेगा। वाहन चलाते समय तनिक भी लापरवाही न हो, इस बात का ख्याल रख लीजिए, अन्यथा चोट चपेट की घटना अवश्यंभावी है। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया नहीं कहा जा सकता, परंतु जीवन साथी की सेहत को लेकर के आप परेशान होंगे। जीवन साथी से सहयोग मिलेगा। प्रेमी के साथ कहीं बाहर घूमने की योजना बनाइए या घूमने जाइए, इससे प्रेम संबंध मजबूत होगा। और विद्यार्थी वर्ग के लिए देखें तो समय बहुत अच्छा है, मेहनत थोड़ी ज्यादा अवश्य होगी लेकिन सफलता मिल जाएगी। स्वास्थ्य पर अपने ध्यान दीजिए, पुराना रोग फिर से उभर सकता है, थोड़ा सा दही खा करके ही घर से निकलिएगा। शेयर मार्केट में निवेश मत करिएगा। लकी अंक नौ और लकी कलर आपके लिए आज हरा होगा।
अगर हम बात मकर राशि की करें तो मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? दिन बहुत बढ़िया है आपके लिए। बस किसी की कही सुनी बातों पर विश्वास नहीं करना है आपको। जो भी फैसला लीजिए आंखों देखी हो, खुद उस पर आपको भरोसा हो। जो भी फैसला लीजिए अपने दम पर लीजिए, अपने बाहुबल के ऊपर विश्वास करके लीजिए, दूसरे के भरोसे मत लीजिए। करियर में बदलाव के संयोग बन रहे हैं। नौकरी बदल जाए या इसी नौकरी में आपका काम बदल जाए, काम की शिफ्ट बदल जाए, कुछ ना कुछ बदलाव अवश्य होगा, परंतु जो भी होगा आपके हित में होगा। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो नई संभावनाएं तलाशने का समय है। समय आपके अनुकूल है। किसी भी प्रकार के निवेश के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया और किसी पुराने निवेश से आपको खुशखबरी मिल सकती है, यानी वहां से बड़ा धनागमन हो सकता है। व्यापार में संशय की स्थिति हो तो अपने पार्टनर से बातचीत करिए, किसी जानकार की राय लीजिए, समस्या दूर हो जाएगी। और भावनाओं में आकर के किसी से आज कोई वादा मत करिए। प्रेम संबंध के मामले में सावधान रहना होगा। हो सकता है प्रेमी से आज खटपट हो जाए। दाम्पत्य जीवन जहां सुखद है वहीं जीवन साथी से उपहार मिलने वाला है। विद्यार्थी वर्ग के लिए दिन बहुत बढ़िया, मन पढ़ाई में लगेगा, मित्र पढ़ाई में मददगार साबित होंगे और पेट का रोग आपको परेशान कर सकता है। आज अनाथालय में जाकर के बच्चों को खाने के लिए दीजिए या कुछ पैसा या कपड़ा दान दीजिए। शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो आपको बारह बजकर के बाईस मिनट से एक बजे के बीच निवेश करना चाहिए। लकी अंक चार और लकी कलर आपके लिए आज बादामी होगा। और बात कुंभ राशि की करें तो आज अपने आसपास के लोगों से आपको सहानुभूति रखनी होगी, ये आपको रखनी होगी। धन और संपत्ति से जुड़े जितने भी महत्वपूर्ण मामले हैं वो सब के सब आज ही तय होंगे। आज आपकी चाहत प्रशंसा प्राप्त करने की, सम्मान प्राप्त करने की होगी, यानी आपके मन में केवल और केवल एक ही बात उत्पन्न होगा कि कैसे लोग मेरी प्रशंसा करें। कार्यस्थल पर हर मामले में आपको धैर्य बना करके रखना बेहद जरूरी है। किसी उलझे हुए कार्य के कारण नौकरी में दिक्कत भी आ सकती है। हो सकता है आप अपना काम वक्त पर पूरा न कर पाएं, जिसके चलते बॉस आपको डांट लगा दे, परंतु घबराइएगा नहीं, घबराइए मत। जो साथ के लोग हैं वो आपका भरपूर सहयोग करेंगे। और व्यापारी वर्ग की बात करूं तो अचानक लाभ होगा। कोई बड़ा फैसला आपको नहीं लेना चाहिए और न ही कोई नया काम बिना विचारे किसी जानकार की राय लिए आज शुरू करनी चाहिए। पारिवारिक संबंध बहुत अच्छे हैं, परिवार का सहयोग पग पग पर मिलेगा। प्रेम संबंध को और मधुर बनाने की कोशिश करनी होगी, सफलता मिल जाएगी। दाम्पत्य जीवन में अगर उतार चढ़ाव है तो उसे दूर करिए। घर में अगर सब कुछ ठीक होगा तो बाहर आप ठीक कर लेंगे। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो कड़ी मेहनत के बाद ही सफलता मिलने वाली है। आज अपनी सेहत को लेकर के आप सावधान रहिए। सीने में दर्द की शिकायत आज आपको हो सकती है। हनुमान चालीसा का पाठ करिए और शेयर मार्केट में निवेश मत करिए। लकी अंक छह, लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है। मीन राशि की अगर हम बात करें तो आज आपके फैसले बिल्कुल सही रहने वाले हैं। पुरानी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। किसी नए काम की शुरुआत आज आप करने वाले हैं। दोस्तों से, भाइयों से भरपूर सहयोग आपको मिलता रहेगा। कार्यस्थल पर आज दिन भर काम थोड़ा ज्यादा रहने वाला है। आपके काम की तारीफ सब किसी से भी होगी, हर कोई आपके काम की तारीफ करने वाला है और बॉस भी अगर आपके काम की तारीफ करते हैं तो सबके सामने करेंगे। मेहनत का पूरा फल आपको मिलने वाला है। धन लाभ के संयोग बन रहे हैं। और बात अगर व्यापारी वर्ग की करूं, दिन सामान्य है, मेहनत ज्यादा होगी, भाग दौड़ थोड़ी ज्यादा रहेगी, परंतु धन लाभ होगा, इसलिए दिन को सामान्य मत समझिए। पार्टनरशिप में अगर व्यापार करते हैं तो लाभ होगा और कहीं भी पैसे का आज भुगतान करना है तो लापरवाही मत करिएगा। जीवन साथी का ख्याल रखिए और जीवन साथी नाराज है तो उसे मनाने की जरूरत है। प्रेम संबंधों के लिए अगर देखा जाए तो दिन बढ़िया रहने वाला है। प्रेम संबंधों में आज कोई परेशानी नहीं और दोस्तों के साथ घूमने में समय खराब मत करिए, ये बड़ा ही कीमती समय है, इस समय का लाभ उठाइए। ये बात मैं विद्यार्थी वर्ग को कह रहा हूं। सेहत को लेकर के आज सावधान रहिए। आज जोड़ों में दर्द की शिकायत आपको हो सकती है। घर से बाहर निकलने से पूर्व माता पिता का आशीर्वाद लेकर के निकलिएगा, हर कार्य आसानी से पूरा हो जाएगा। शेयर मार्केट में निवेश करना चाहते हैं तो 12 बजे से 12:30 बजे के बीच करिए और लकी अंक आपके लिए 8 है, लकी कलर आपके लिए आज लाल रहने वाला है। प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।